नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों, हम आपके लेकर आए हैं एक और नई वीडियो के साथ एक और नई जानकारी। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, इस वीडियो में चर्चा करेंगे राजस्थान में एक और नई भर्ती के बारे में। आपके लिए एक अच्छी खुशखबरी है कि जो भर्ती होगी वो राजस्थान हाउसिंग बोर्ड में होगी और कौन-कौन से पदों पर होगी। जो पद होंगे इसमें क्लर्क से लेकर जन, जयन और जो इंजीनियर तक की जो पोस्ट होती है उनको पर विभिन्न पद हैं। टोटल जो पोस्ट है वो 311 के लगभग हैं। तो इस वीडियो में हम विस्तार से चर्चा करेंगे कौन-कौन से पद हैं, उनके लिए क्या-क्या आपकी क्वालिफिकेशन चाहिए, एजुकेशन, और इनकी जो ऑनलाइन आवेदन तिथि है वो कब से स्टार्ट होगी और इनकी परीक्षाएं कब तक होंगी। इसी के साथ अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि आपके पास सभी प्रकार की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले पहुँच सके। यहाँ पे आप देख सकते हैं राजस्थान हाउसिंग बोर्ड का जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है, वहाँ पे राजस्थान आवासन बोर्ड कर्मचारी संघ का दसम प्रांतीय सम्मेलन हुआ था, जिसमें आवासन आयुक्त ने बतौर मुख्य अतिथि के सम्मेलन में शिरकत की थी। आयुक्त ने बताया कि वित्त विभाग ने दी मंडल में 311 कार्मिकों की भर्ती की स्वीकृति। ठीक है, आयुक्त ने मंडल में प्रबंधन और कर्मचारी के भेद को भी किया खत्म, यानी कि यहाँ पर नए 311 कार्मिकों की भर्ती के लिए वित्त विभाग ने स्वीकृति दे दी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं आज़ादी का अमृत महोत्सव के तहत दसम प्रांतीय सम्मेलन हुआ था राजस्थान हाउसिंग बोर्ड का। यहाँ पे बताया गया कि आवासन आयुक्त ने बतौर मुख्य अतिथि के सम्मेलन में शिरकत की थी। आयुक्त ने बताया कि वित्त विभाग ने दी मंडल में 311 कार्मिकों की भर्ती की स्वीकृति। अब जो ये पद होंगे कौन-कौन से होंगे उनके बारे में यहाँ पे आगे देखते हैं। यहाँ पे हाउसिंग बोर्ड में इन्होंने लिखा है कि हाउसिंग बोर्ड में 30 साल बाद में निकली हैं भर्तियाँ। प्रोजेक्ट इंजीनियर से लेकर एटीपी, जूनियर अकाउंटेंट के 311 पद और जल्द शुरू होंगी प्रक्रियाएं। ठीक है, तो यहाँ पे हम देखते हैं मानसरोवर में हुए राजस्थान आवासन बोर्ड कर्मचारी संघ के 10वें प्रांतीय सम्मेलन हाउसिंग कमिश्नर जो पवन अरोड़ा हैं उन्होंने भर्तियों की घोषणा की है। राजस्थान में लोगों को मकान बनाकर देने वाली एजेंसी हाउसिंग बोर्ड राजस्थान में तीन तीस साल बाद में भर्ती की उम्मीद जगी है। हाउसिंग बोर्ड कर्मचारियों का संगठन राजस्थान आवासन बोर्ड कर्मचारी संघ के 10वें प्रांतीय सम्मेलन में हाउसिंग कमिश्नर पवन अरोड़ा ने 311 पदों पर भर्ती की घोषणा की है। जो कुल पद हैं वो 311 पद हैं। अब कौन कौन से हैं यहाँ पे बताया कि हाउसिंग बोर्ड वर्तमान में 750 स्थायी जबकि चार सौ पिचहत्तर अस्थायी हैं, एक सौ पच्चीस रिटायर्ड, ढाई सौ कॉन्ट्रैक्ट संविदा पर अलग अलग पदों पर हैं, कर्मचारी काम कर रहे हैं। गौरतलब है कि बोर्ड ने साल उन्नीस सौ बानवे के बाद से किसी भी पद पर भर्ती नहीं की है। हाउसिंग कमीशन ने बताया कि 311 भर्ती के लिए फाइनेंस डिपार्टमेंट से भी बोर्ड को मंजूरी मिल चुकी है, यानी कि वित्त विभाग ने 311 पदों के लिए मंजूरी दे दी है और जल्दी ही भर्ती के लिए एजेंसी के निर्धारण करके प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। यानी कि जिस भर्ती की प्रक्रिया होगी वो अभी इस चीज़ पे रुकी हुई है कि इनको कौन सी एजेंसी के थ्रू एग्जाम करवाया जाए, राजस्थान हाउसिंग बोर्ड खुद करवाएगा या कर्मचारी चयन बोर्ड को देता है या rpsc को देता है या किसी अन्य एजेंसी को देता है। इन पदों पर होगी भर्ती। अगर भर्ती की जो पद हैं वो कौन कौन से हैं तो यहाँ पे 48 जो पद हैं वो हैं प्रोजेक्ट इंजीनियर जो सीनियर पोस्ट है, 100 जयन के पोस्ट हैं, 50 जूनियर अकाउंटेंट के हैं, 50 जूनियर असिस्टेंट के हैं, एक प्रोग्रामर, 6 असिस्टेंट प्रोग्राम है, 18 सूचना सहायक और 38 टाउन प्लानिंग शाखा, ड्राफ्टमैन और एटीपी की पोस्ट है। यानी कि अलग अलग पोस्ट हैं जो कि 48 पोस्ट हैं जो प्रोजेक्ट इंजीनियर की है, जिसके लिए जो आपके पास क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो टेक्निकल में बी टेक या एम टेक होनी चाहिए। सौ जे की पोस्ट है तो जे के लिए बी टेक या सिविल में इंजीनियर में इलेक्ट्रिकल में आपके पास डिप्लोमा या इंजीनियरिंग की डिग्री होनी चाहिए। पचास जूनियर अकाउंटेंट है, जूनियर अकाउंटेंट के पास ग्रेजुएशन होना चाहिए। जूनियर असिस्टेंट के लिए ट्वेल्थ पास के साथ ही आपके कंप्यूटर नॉलेज होनी चाहिए। एक प्रोग्रामर है, छः असिस्टेंट प्रोग्रामर, अठारह सूचना सहायक, यानी कि इसमें अठारह सूचना सहायकों की भी भर्ती होगी और अड़तीस टाउन प्लानिंग शाखा ड्राफ्टमैन या ए के पोस्ट पर भर्ती की जाएगी। इनके लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन रहेगी और जैसे ही इसके लिए भर्ती की एजेंसी निर्धारित की जाएगी और जैसे ही इसके ऑनलाइन आवेदन होंगे तो सबसे पहले हम आपको इसी चैनल के माध्यम से आप तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाएंगे। तो आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब जरूर करें और इसके पास बेल आइकन पर इसको ऑन रखें जिससे आपका सभी प्रकार के नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। और आपने अभी तक अभी तक अगर टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें जिससे आपका सभी प्रकार की पीडीएफ फाइल अपडेट मिलती रहें। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों, thank you, all the best, good bye.